नमस्कार दोस्तों, review चैनल में आपको स्वागत है। आज review करेंगे महिंद्रा 275 DI SP plus। तो सबसे पहले शुरू करेंगे इसका इंजन स्पेसिफिकेशंस। सो ये तीन सिलेंडर इंजन है जो कि दो हज़ार अड़तालीस सीसी कैपेसिटी है और ये टोटल 37 एचपी कैटेगरी में आती है। और ये इंजन ये वाटर कूल्ड सिस्टम है और इसमें आप dry type with dual element type air filter लगा हुआ रहता है और ये फ्यूल पंप है इसका इनलाइन। और इसका गियर बॉक्स आप देख सकते हैं, ये है इसका दो रिवर्स और आठ फॉरवर्ड टाइप की गियर बॉक्स है। जो क्लच है इसकी वो आपका सिंगल क्लच है और टाइप है इसका पार्शियल कांस्टेंट मेश। तो आप देख सकते हैं इसका जो ब्रेक है वो ड्राई, इसका जो dry internal E X P shoe है जो कि वाटर प्रूफ होते हैं वाई बी। और इसका पीछे जो आप देख सकते हैं इसका जो पी टी है ये टोटल 32.9 एच पी प्रोड्यूस करती है। और ये आप देख सकते हैं ट्रॉली लगा हुआ है। और आगे चल के इसको देखेंगे, यहाँ पे देखते हैं आप बैट, बैटरी बॉक्स है, बैटरी लग, लगा हुआ है। हालांकि कंपनी ने नई ट्रैक्टर पे नई बैटरी दे देती है। और ये आप देख सकते हैं टोटल जो लुक है इसका काफ़ी अच्छा गुड लुकिंग ट्रैक्टर है ये। और इसका अगर हम टायर साइज बताएंगे इसका, तो इसका फ्रंट का जो टायर है वो है छः बाई सिक्स सोलह और इसका जो रियर टायर है वो है तेरह पॉइंट छः बाई अट्ठाईस। और इसका जो स्टीयरिंग है वो है power steering, जो डुअल एक्टिंग टाइप है, कंपनी ने जो नाम दी इसकी। और आ, आपको बताएंगे इसका आगे चल के जो इसका और स्पेसिफिकेशंस, जैसे इसका हाइड्रोलिक जो है इसका लिफ्टिंग कैपेसिटी है 1500 केजी है और इसका 3 पॉइंट लिंकेज जो है वो हाई प्रिसीजन पे होती है। और इसका ये आप देखते हैं ट्रॉली ये आसानी से खींच लेती है, ट्रॉली का लोड ये लगभग कोई प्रॉब्लम नहीं करता। ये ओवरऑल 275 एक फ्यूल इकोनॉमी ट्रैक्टर हो सकती है ये हल, और ये टू व्हील ड्राइव में आती है। और हालांकि ये ज़्यादा लोड नहीं खींच पाती है, कंपनी ने इसको छः इयर्स का वारंटी दे दी है और ये तो काफ़ी गुड लुकिंग है।